इस वीडियो में हम सीखेंगे कि Absolute Reference किस तरीके से काम करता है। जैसे कि हमने पिछली वीडियोस में सीखा था कि जैस जब मैंने यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए सी इलेवन पे सभी के सभी सी कॉलम्स की वैल्यूज प्लस होके आती है। बट अगर इसी फॉर्मूला को मैं नेक्स्ट सेल में पेस्ट करता हूँ तो देखिए क्या होता है, यहाँ पे सी कॉलम्स की वैल्यू नहीं रहती, यहाँ पे डी कॉलम की सारी वैल्यूज रिफ्लेक्ट होने लगती हैं। अब एक्सेल तो ये ऑटोमेटिकली अपने आप करता है, तो हमें कई बार रिलेटिव cell reference की ज़रूरत नहीं होती। हमें उसकी जगह क्या करना होता है कि सेल को फ्रीज करना पड़ता है। अब फ्रीज कैसे किया जाता है और क्यों किया जाता है सीखेंगे। आप देख रहे होंगे कि मेरे पास यहाँ पे कमीशन दिया हुआ है फिफ्टीन परसेंट, बट फिफ्टीन परसेंट मुझे कमीशन निकालना है तो कैसे निकालूंगा? आप कहेंगे बहुत ही सिंपल है, बट लेट्स ट्राई। यहाँ पे मैंने टोटल को मल्टीप्लाई किया फिफ्टीन परसेंट से, फिफ्टीन परसेंट से जैसे ही मल्टीप्लाई किया, एंटर प्रेस किया और यहाँ पे जो मेरे पास ऑटो फिल डॉट है उसके ऊपर प्रेस करके मैं यहाँ पे नीचे की तरफ शिफ्ट करता हूँ। अब देखिए क्या रिजल्ट आ रहा है। रिजल्ट आई थिंक बहुत गलत आ रहा है। आप देखेंगे कि मैंने जब मैं एफ टू करता हूँ पहले फॉर्मूले पे तो यहाँ पे क्या होता है, H six multiply I three, H six multiply I three. But मैं जब नीचे की तरफ आता हूँ यानी इसको नीचे की तरफ ट्रैक करता हूँ तो देखिए क्या होता है कि यहाँ पे एच सेवन है जो कि सही है, बट यहाँ पे आई फोर आ गया। बट I four क्या सही है? नहीं। मुझे क्या चाहिए था कि ये सेल I three पे फिक्स रहना चाहिए। अब नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे वैल्यू क्यों आया? वैल्यू क्यों आया? क्योंकि जब हम किसी फंक्शन को मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसी टेक्स्ट के साथ तो यहाँ पे वैल्यू आ रहा है। अब वैल्यू एरर सही है? नहीं। तो उसी तरीके से यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एफ टू करते हैं, बट यहाँ पे क्या हुआ, सिक्सटी टू थाउजेंड को, सॉरी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड को यहाँ पे इलेवन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर रहा है, बट ये भी गलत है क्योंकि आई सिक्स पे आ रहा है। बट अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे एच की जो भी वैल्यू थी वो तो शिफ्ट हो, बट I में जो भी वैल्यू है वो शिफ्ट ना हो, I three में जो वैल्यू है वो शिफ्ट ना हो। तो उसको किस तरीके से कंट्रोल करते हैं? उसको कंट्रोल करते हैं Absolute Reference के थ्रू। Absolute Reference किस तरीके से काम करता है, यहाँ पे जब भी मैं I three पे सेलेक्ट करूंगा तो यहाँ पर मेरे को क्या करना है, एक सेल को फ्रीज करना है। फ्रीज करने के लिए मैं यहाँ पे आगे डॉलर का साइन लगा सकता हूँ, या शिफ्ट फोर से आप डॉलर का साइन लगा सकते हैं, या फिर एफ फोर एक बारी में यूज कर सकते हैं, एफ फोर। अब मैं यहाँ पे जब F four one time use करूंगा तो क्या होगा, आई के आगे भी एक डॉलर का साइन आ गया और थ्री के सामने। इसका मतलब क्या है कि हे प्लीज स्टे हेयर, यानी आई थ्री। जब भी मैं इस सेल को फ्रीज करूंगा तो कॉलम आई फ्रीज रहेगा, रो थ्री भी फ्रीज रहेगा, यानी कॉलम आई कहीं मूव नहीं होना चाहिए और रो कहीं मूव नहीं होनी चाहिए। अब अगर मैं इन दोनों को फ्रीज करता हूं तो इस सेल पे हमेशा के लिए अटका रहेगा ये। तो जैसे ही मैं एंटर प्रेस किया, अब इसको नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं, ड्रैग करते हैं यहाँ पे ग्रीन डॉट से, और प्लस जैसे ही इसके ऊपर आता है तो इसको नीचे की तरफ ड्रैग कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या रिजल्ट आता है। अब अगर मैं सेकंड वैल्यू को एफ टू करके देखता हूँ तो यहाँ पे देखिए 28,000 मल्टीप्लाई 15%, तो यहाँ पे देखिए एकदम सही आ रहा है। सेम उसी तरीके से अगर मैं नीचे की तरफ जाता हूँ 26,000 को 15 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पे भी रिजल्ट एकदम करेक्ट आ रहा है। बट क्या मुझे यहाँ पे आई के सामने डॉलर की ज़रूरत है? नहीं, बट कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं इस सेल को लेफ्ट से राइट की तरफ मूव करता हूँ तो शायद मुझे ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पे देखिए जैसे कि यहाँ पे एवरेज मल्टीप्लाई हुआ है 15% से, बट अभी मेरे पास कोई भी वैल्यू नहीं है तो मैं इसको यहाँ पे आई के सामने से डॉलर हटा देता हूँ। आप रखना चाहें तो रख सकते हैं, बट कई बार जब हमें लेफ्ट से राइट की तरफ जाना है, बट अभी तो हमें ऊपर से नीचे की तरफ आना है, यानी जो हमें टोटल दिया हुआ है टोटल की सारी वैल्यूज को मल्टीप्लाई करना है तो एक एक सेल नीचे आना पड़ेगा। इसीलिए मैंने एच सिक्स को नहीं किया। अगर मैं यहाँ पे भी फिक्स करना चाहूँ तो कौन सा कॉलम फिक्स करूंगा? रो तो मुझे फिक्स करनी नहीं है, बट कॉलम जो भी फिक्स करना है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, कॉलम एच फिक्स करूंगा और यहाँ पे रो थ्री फिक्स किया, एंटर प्रेस करूंगा, सेम रिजल्ट आएगा, बट यहाँ पे मेरी वैल्यूज दोनों की दोनों फिक्स होगी। बट अगर मैं यहाँ पे लेफ्ट से राइट की तरफ जाता हूँ तो देखिए क्या होता है, यहाँ पे नील आएगा, क्योंकि ये तो सेल शिफ्ट हो गया बट जो मेरा टोटल था वो वहीं का वहीं है, तो इसी वजह से यहाँ पे मल्टीप्लाई तो वो किसी से हो नहीं रहा, तो इसलिए वहां पे नील आया है। अगर मैं यहाँ पे कोई भी वैल्यू दे दूंगा तो ये उससे मल्टीप्लाई करने की कोशिश करेगा, जैसे कि वन और वन परसेंट दे देते हैं यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे वो रिजल्ट आ गया। तो यहाँ पे जो भी वैल्यूज निकली है वो Absolute Reference से निकली है। अब अगर मैं यहाँ पे कोई भी अपने सेल में कोई भी नंबर चेंज करता हूँ तो देखिए क्या होता है। यहाँ पे जैसे मैं 15,000 कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पे रिजल्ट चेंज हो रहे हैं सब जगह, यहाँ पे भी चेंज हुआ और यहाँ पे भी चेंज हुआ। वजह क्योंकि ये रिलेटिव cell reference की वजह से एक दूसरे से लिंक है, बट यहाँ पे मैंने जो यूज किया है वो है Absolute Reference. Thank you.
आपको अगर आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। कमेंट करके मुझे बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा है, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.